हेलो एवरीवन, मैं हूं अनुराग और आप देख रहे हैं learning lab चैनल। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हमारे पास कुछ इस तरीके की यहाँ पे आज फुटेज है। तो लास्ट क्लासेस में हमने पेंट के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स में चीज़ें देखी थी और थोड़ा सा आगे की तरफ आज बढ़ रहे हैं। जैसे कि आप देख पाएंगे तो ये कुछ इस तरीके का आपको शॉर्ट नज़र आ रहा होगा। तो आज एग्जैक्टली हम क्या लर्न करने वाले हैं पहले हम वो देख लेंगे। आ, तो ये शॉर्ट जैसे कि आप थोड़ा सा अगर इसको एनालाइज करेंगे तो मैं अगर यहाँ पे फर्स्ट फ्रेम पे जाता हूँ, यहाँ पे जो हमारे पास यहाँ पे जो कैरेक्टर है ये आपको पूरी तरीके से फोकस में नज़र आएगा और यहाँ पे जो बैकग्राउंड है यहाँ पे आप देखेंगे तो ये पूरी तरीके से डिफोकस होगा। लेकिन जैसे ही आपको कैमरा सॉरी कैमरे में भी थोड़ी मूवमेंट्स है और आगे की तरफ जैसे ही बढ़ेंगे यहाँ पे हमारा कैरेक्टर टर्न अराउंड होता है तो यहाँ पे जो बीजी है बैकग्राउंड है वो पूरी तरीके से शार्प हो जाता है और एफ जी यहाँ की चीज़ें ब्लर हो जाती हैं। तो आज मैं एग्जैक्टली वही आपको बताने वाला हूँ कि जैसे आपको अगर क्लीन प्लेट या कुछ भी यहाँ से ऑब्जेक्ट रिमूव करना हो रहेगा तो आप कैसे रिमूव करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको पूरा शार्प फुटेज मिल रहा और यहाँ पे आपको पूरी तरीके से यहाँ पे डिफोकस फुटेज मिल रहा। तो इसको आपको कैसे करना है और कैसे आप कर सकते हैं, एग्जैक्टली एक एक स्टेप आपको मैं करके दिखाने वाला हूँ। एक चीज़ और, इस शॉर्ट को अगर आप एंड तक फॉलो करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिल जाएंगी। तो ज़्यादा लेट नहीं करेंगे और डायरेक्टली अपने इस ट्यूटोरियल को कर लेंगे स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे हमारे पास फुटेज है। जैसा कि मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, सबसे पहले आप अपना काम स्टार्ट करने से पहले अपने फाइल की project setting कर लें। आप project setting क्या होती है, यहाँ पे जो वैल्यू आपको नज़र आ रही है अपने फुटेज की सेम वैल्यू आपकी project setting की वैल्यू होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो फुल साइज फॉर्मेट है यहाँ पे आपको इसको चेंज कर लेना है। सेवन ट्वेंटी बाई फोर एट्टी का यहाँ पे मुझे मिल रहा है तो मैं ये सिलेक्ट कर सकता हूँ। ओके, तो ये project setting वाला प्रोसेस हो गया कंप्लीट। यहाँ से मैं ऑन कर लेता हूँ। मैं इस फाइल को अभी सेव नहीं कर रहा हूँ। अगर आप काम कर रहे हैं तो मेक श्योर अपनी इस फाइल को यहाँ से फाइल में जाके अपने किसी भी नाम से आप सेव कर सकते हैं। तो ठीक है, चलिए अभी अपने काम को स्टार्ट कर लेंगे। सबसे पहले मैंने बोला था अगर आप काम किसी शॉर्ट को स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले शॉर्ट को आप दो मिनट पाँच मिनट उसको ऑब्जर्व करें कि और प्लान करें कि हमें इस शॉर्ट को कैसे कंप्लीट करना है। तो इसके लिए आपको क्या कर सकते हैं, चलिए जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो ये फुटेज है यहाँ से पूरी तरीके से आपको ब्लर मिल रहा है, डिफोकस मिल रहा है बैकग्राउंड, और यहाँ आते आते शार्प हो जा रहा है। तो पहले आप टास्क समझ लेते हैं। यहाँ पे जो बाइक आपको दिख रही है, हम इस बाइक को इस शॉट से रिमूव करने वाले हैं। तो स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ें देख लेंगे। तो जो रिमूव करना है, जो हम प्लेट की क्लीन प्लेट सिंगल फ्रेम हम क्रिएट करेंगे वो किसी साफ फ्रेम पे ही हम क्रिएट करेंगे और उसको बाद में हम डिफोकस करके ले जाते हैं। अगर आपको कभी भी ऐसे कुछ शॉर्ट्स मिलते हैं तो जो आपको क्लीन प्लेट क्रिएट करना हो या पेंट वर्क स्टार्ट करना हो, आप शार्प फ्रेम से स्टार्ट करें, उसकी तरह उसके बाद में आप डिफोकस की तरफ से जाएं। ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो चलिए, तो हम जो क्लीन प्लेट क्रिएट करने वाले हैं हम क्रिएट करेंगे 250 फ्रेम्स में। क्लीन प्लेट क्रिएट करने के लिए आपको लेना है, यहाँ पे पी प्रेस करेंगे, आपको पेंट नोड मिल जाएगा और उसके बाद यहाँ से क्लोन टूल को यहाँ से ले लेना है, यहाँ से ऐसे, और आप फुल स्क्रीन स्पेस बार के साथ कर सकते हैं और यहाँ से अपने काम को कर लेना है स्टार्ट।
तो अभी आपको क्लोनिंग स्टार्ट करनी है। अगर आपने हमारे लास्ट ट्यूटोरियल्स को फॉलो किया होगा तो हमने वहाँ पे क्लोनिंग के बारे में काफ़ी अच्छे और डिटेल्स में सारी चीज़ें बताई हैं। तो आपको ये क्लीन कर लेना हो। मे बी जब हम क्लीन कर रहे होंगे तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो मैं क्या करता हूँ, ये क्लीनिंग वाला जो प्रोसेस है इसको मैं स्किप करता हूँ और ये पूरी तरीके से जब रिमूव हो जाती है बाइक उसके बाद सारी चीज़ें मैं दिखाता हूँ। ओके, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ से इस बाइक को पूरी तरीके से रिमूव कर लिया है। जैसे कि आप देखेंगे ये वर्क आप सिल्वेट या आप फोटोशॉप के अंदर भी जाके यहाँ पे एक सिंगल फ्रेम लेके आ सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं इशू है। लेकिन अगर आप न्यूक के अंदर सारी चीज़ें करते हैं तो आपका जो न्यूक का <clears throat> न्यूक की स्किल्स हैं वो काफ़ी इंप्रूव हो जाने वाली हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस ट्यूटोरियल को न्यूक के अंदर ही करें और जो फुटेज रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हमेशा की तरह मिल जाने वाला है। तो इस फ्रेम पे हमने क्लीन कर लिया। जैसे मैं नेक्स्ट फ्रेम पे जाता हूँ यहाँ पे बाइक वापस आ जाती है। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे मुझे एक चाहिए रहेगा फ्रेम होल्ड नोड। कैसे, देखिए टैप प्रेस करना है, आप एक यहाँ से फ्रेम होल्ड लेना है। तो जो न्यूक का नया वर्जन है वहाँ पे आप देखेंगे तो जो मेरे फ्रेम होल्ड में जैसे मैंने फ्रेम होल्ड लिया है उसकी वैल्यू ऑटोमेटिक 250 आ गई, क्योंकि मेरा जो ये फ्रेम्स में मैं 250 फ्रेम्स में है। अगर आप कोई ओल्डर वर्जन यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको ये वैल्यू यहाँ पे पुट करनी पड़ेगी जिस भी फ्रेम में आप हैं, जिस फ्रेम की आपने क्लीन प्लेट क्रिएट करी होगी। तो ऐसा कुछ हो गया। तो पहला हमने प्रोसेस कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे हमने जो क्लीन प्लेट थी वो क्रिएट कर ली हुई है। तो मैं थोड़ा सा इसका <clears throat> लेआउट चेंज कर लिया है मैंने कि आपको देखने में आसानी होगी। देखिए तो यहाँ पे रिमूव हो गई। नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमें इतनी सी प्लेट लेनी है और इसको ट्रैक करना है। तो क्या करने है, एक मैं यहाँ से मर्ज नोड लेता हूँ और आपको एक रोटो लेना है ऐसा कुछ और इसके मास्क में कनेक्ट कर देना है। मास्क में कनेक्ट करने के बाद हमें इसके अराउंड में ऐसा कुछ ये क्रिएट कर लेना है रोटो शेप। आप अपने अकॉर्डिंग, मैं गार्बेज ले रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा इसे बड़ा या छोटा अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे तो भी चलेगा, ऐसा कुछ इशू होने वाला नहीं है। तो यहाँ पे ये प्रोसेस हो गया कंप्लीट। देखिए ये हमारे पास क्लीन प्लेट यहाँ पे बन के आ गई है। देखिए अभी आपको ये पूरा सेटअप तैयार करने के लिए जो जैसा कि हम ट्रैक के लिए यूज करते हैं तो एक मर्ज आपको लेना है, ए को आपको प्लेट में कनेक्ट करना है, बी को ओरिजिनल में कनेक्ट करना है। चलिए अभी वन करते हैं और टू करते हैं तो यहाँ से ये प्लेट आपको नज़र आ रही होगी। तो अगर आप शॉर्ट को अभी प्ले करेंगे जैसा कि आप देखेंगे, देखिए ये प्लेट आपके साथ ट्रैक जो है इसका ट्रैक प्रॉपर नहीं हुआ है। तो ये कैसा जा रहा है, ट्रैक हमने किया ही नहीं है एग्जैक्टली अभी, ये ऊपर की तरह है। तो हमें इस ट्रैक को ट्रैक करना है। ट्रैक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक लेना है ट्रैकर नोड।
ओके, तो ट्रैकर नोड हमने ले लिया, ओरिजिनल से आपको ट्रैकर नोड को कनेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको कुछ बेटर पॉइंट एक ढूंढना है जिसको हम ट्रैक कर सके। तो इसकी मोशन की अगर बात करें, मोशन काफ़ी नॉर्मल सा है, तो वन पॉइंट ट्रैक यहाँ पे हमारे यूज में आ जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ आपको आना है, आप देख पाएंगे यहाँ पे ऐड ट्रैक में, और मैं अराउंड यहाँ पे एक ट्रैकर पॉइंट ले लेता हूँ। आप कहीं और भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, आपको जहाँ बेटर लगे, जहाँ से आपको अच्छा ट्रैक मिले, आप वहाँ से इसका ट्रैक निकाल सकते हैं। तो मैं आगे की तरफ ऐसा कुछ कर देता हूँ। देखिए यहाँ का एक बेसिक ट्रैक हमें मिल गया है, डिफोकस है, तो मे बी हमें ट्रैक बहुत अच्छा ना मिले इस शॉट में। मैं थोड़ा आगे की तरफ ले लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे एक ट्रैक हमने ले लिया है। तो हमें क्या करना है, वापस से अपने उसी फ्रेम पे जाना है जिस फ्रेम की प्लेट है, और यहाँ से डिस्कनेक्ट करता हूँ। यहाँ पे आप मर्ज के नीचे इसको कनेक्ट कर लीजिए और डायरेक्टली आपको आ जाना है ट्रांसफॉर्म में। यहाँ पे जो रेफरेंस फ्रेम है वन है, और मैं इसको सेट दिस फ्रेम यहाँ पे कर लेता हूँ रेफरेंस फ्रेम को, और यहाँ जो ट्रांसफॉर्म है वो नन है, तो इसको आप मैच मूव कर लें। ओके, अभी फिर से मैं क्या करता हूँ, आपको एक बार प्ले करता हूँ और आपको ये पता चलेगा कैसा हो रहा। देखिए जो ट्रैक बराबर नहीं जा रहा वो अभी ट्रैक पूरी तरीके से इसके साथ में जा रहा, लेकिन अगर एक प्रॉब्लम आप यहाँ पे देखेंगे, चलिए यहाँ तो हमें अच्छा दिख रहा है, लेकिन जैसे मैं स्टार्ट फ्रेम में जाता हूँ, यहाँ पे देखिए पूरी तरीके से ये चीज़ें डिफोकस हैं, लेकिन ये जो हमारी प्लेट है वो फोकस में आ रही है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक नोट का यूज करने वाले हैं डिफोकस नोट का। तो डिफोकस नोट का यूज कर, करने के लिए आपको टैब प्रेस करना है और यहाँ पे टाइप करना है डी ई एफ। तो यहाँ पे आपको डिफोकस नोड यहाँ पे आपको मिल जाएगी। जैसे आप डिफोकस नोड लेंगे, यहाँ पे इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, तो यहाँ पे defocus, aspect ratio, scaling and quality, ये चीज़ें जो मेन है। यहाँ पे मिक्स तो ऑलमोस्ट हर नोड में आपको मिलने वाला है और ये मास्क ऑप्शन है। तो यहाँ पे जो तीन पैरामीटर्स हैं, तीन से चार पैरामीटर्स हैं, इनको हमें जानना है। तो किसी भी नोड को अगर आप पैरामीटर को समझना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट तरीका होता है कि आप उसको किसी भी फुटेज या व्यूअर के साथ अटैच करें। अटैच करने के बाद उसके साथ थोड़ा सा टाइम करें, back and forth, back and forth आपको करना। जैसे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, डिफोकस की वैल्यू को यहाँ पे इंक्रीज़ करता हूँ। देखिए डिफोकस की वैल्यू को इंक्रीज़ कर रहा हूँ तो कुछ ऐसा इफेक्ट यहाँ पे आ रहा है। जब हम डिफोकस लेते हैं तो नॉर्मली वैल्यू ऐसी आती है, देखिए ओरिजिनल ऐसी है, अगर हम जीरो कर देंगे तो हमें ऐसा एकदम साफ मिलने वाला। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए मैं आपको उसके लिए थोड़ा सा मैं वैल्यू को इंक्रीज़ कर देता हूँ। इसके बाद एस्पेक्ट रेशियो है, अगर देखिए मैं हमेशा कहता हूँ कि थोड़ा सा आप इसके प्ले अराउंड करें अपने नोट्स को तो आप समझ पाएंगे। चलिए अभी मैं जैसे वैल्यू इंक्रीज़ करता हूँ, देखिए कैसी हो रही है, इसके एस्पेक्ट रेशियो के अकॉर्डिंग ये डिफोकस हो रहा है। देखिए हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली हो रहा है, बट कैसा है, एस्पेक्ट रेशियो जो हमारी फुटेज का है उसके अकॉर्डिंग ये ले रहा है। तो यहाँ से ऐसा कुछ कर सकते हैं। और यहाँ पे जो स्केलिंग की वैल्यू है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, अगर आप देखेंगे, देखिए अब चलिए मैं स्केल यहाँ से कर, करना स्टार्ट कर रहा हूँ। देखिए जो हमें बुके इफेक्ट जैसा इफेक्ट मिल रहा है ना, वही चीज़ें यहाँ से स्केल हो रही हैं। तो ऐसा कुछ इसका इफेक्ट्स है, आप अपने शॉर्ट के अकॉर्डिंग रीड करें, हमें कौन सी वैल्यूज चेंज करना है उनको आप चेंज कर सकते हैं। तो अभी के लिए इसे डिलीट करते हैं और हमें जहाँ पे डिफोकस नोड को ऐड करना है वो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, आप ट्रैक के ऊपर भी ऐड कर सकते हैं, नीचे भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टैप प्रेस करता हूँ और यहाँ पे डिफोकस को हम ऐड कर लेते हैं। अब नेक्स्ट थिंग क्या करना है, इस फुटेज में पूरी तरीके से डिफोकस नहीं करना है। अभी जैसे यहाँ वन आता हूँ, यहाँ टू आता हूँ, देखिए अभी भी वैल्यू जो है वन आ रही, तो इसको सबसे पहले आप कर लेना है जीरो। अभी मैं पीछे की तरफ जाना स्टार्ट करता हूँ, हमारा शॉट कहाँ से डिफोकस होना स्टार्ट किया, काफ़ी सारा जो हमारा शॉट है वो पूरा तरीके से वो है शार्प है, तो हमें कहाँ से स्टार्ट हुआ है, देखिए यहाँ से यहाँ तो बराबर है, यहाँ से थोड़ा सा डिफोकस आना स्टार्ट हो जाता है। तो अराउंड ये जो two zero three four two, हाँ, तो इस यहाँ पे आप वो डिफोकस में यहाँ करना एक सेट की कर देना है आपको। ओके, अब यहाँ पे आगे की तरफ जाना है, ये डिफोकस देखिए यहाँ पे सेम है, देखिए आगे रीड करेंगे पूरी तरीके से सेम है। देखिए ये कहाँ तक हो रहा है, देखिए यहाँ एक दो तीन, यहाँ से वैल्यू पूरी तरीके से चेंज हो जाती है, सेम हो जाती है। तो अब मैं इसको अपने इस फुटेज को इसके साथ मैच करूँगा। अब मैं यहाँ पे डिफोकस की वैल्यू को इंक्रीज करने वाला हूँ अपने अकॉर्डिंग, जब तक कि ये आपस में मैच ना हो जाए ये साइज। ओके, देखिए इस फ्रेम में हमने ये मैच कर लिया है। देखिए अब हमें क्या करना है, हमें आगे की तरफ जाना है, सेम प्रोसेस हमें फॉलो करना है इसको मैच करने के लिए। यहाँ पे देखिए कहाँ से डिफोकस होना स्टार्ट होता है, यहाँ पे पूरी तरीके से शार्प है, यहाँ से होना होता है, तो मैं यहाँ पे एक सेट की करता हूँ और ये डिफोकस कहाँ तक हो रहा है वो भी हमें देखना है। यहाँ पे दो तीन चार, यहाँ पे ये पूरी तरीके से डिफोकस खत्म हो जाता है। थोड़ी सी इसकी वैल्यू को यहाँ पे भी इंक्रीज कर लें अपने अकॉर्डिंग और आगे जाके देखते हैं। देखिए यहाँ पे ऐसा है, यहाँ से लेके हमें जो यहाँ तक की वैल्यू है ऑलमोस्ट डिफोकस की वैल्यू थोड़ी सी और इंक्रीज करनी पड़ेगी, अराउंड हम टू कर लेते हैं इसको। ओके, टू करने के बाद देखिए यहाँ पे फिर से सेम हो जाती है। इसकी वैल्यू को और इंक्रीज कर लेते हैं। तो ऑलमोस्ट जो डिफोकस वाला पार्ट था यहाँ पे कंप्लीट हो, हो गया, लेकिन जो आप शॉर्ट किसी भी शॉर्ट कर रहे हैं वो पूरी तरीके से अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। तो हम क्या करते हैं, अपने शॉर्ट को एक बार प्ले करते हैं। देखिए जो डिफोकस कैसे ऐड करना है अभी तक आपको देख के समझ में आ जाए होगा, लेकिन इस शॉर्ट में थोड़ी सी चीज़ें मिसिंग लग रही हैं। अब मिसिंग क्या है इसमें, तो अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, इसका आप सीसी देखेंगे, यहाँ पे कलर देखेंगे तो ये डार्क हो रहा है ओरिजिनल में, ये हमारा लाइट है। तो इसके लिए आपको ग्रेड नोड सिंपली लगा देना है। कैसे यूज करना है वो बता देता हूँ। इस शॉट में आपको क्या करना है, जी प्रेस करना है, एक रोटो लेना है और जो चेंजेस हो रहे हैं ना मोस्टली इसी अराउंड हो रहे हैं, तो एक यहाँ पे ऐसा कुछ शेप क्रिएट कर लें और थोड़ा फेदर भी इसमें अपने अकॉर्डिंग ऐड कर लें, ऐसा कुछ करके। अब 250 की प्लेट थी, यहाँ पे ग्रेड में जाता हूँ, मैं गेन की वैल्यू को चेंज करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ सेट की। ओके, यहाँ पे आके देखता हूँ थोड़ी सी वैल्यू इसकी डाउन कर देंगे यहाँ पे, जब तक कि आपको ये मैच ना लगने लगे। यहाँ पे हल्का सा डाउन कर दीजिए, तो ये हमारा यहाँ से काम हो गया। तो ये छोटा सा शॉट था, लेकिन जो डिफोकस के पार्ट है, काफ़ी लोग, मैं इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ काफ़ी टाइम से, डिफोकस और ब्लर में डिफरेंस नहीं समझते हैं, कभी शॉर्ट देते हैं तो उनको शार्प फ्रेम में प्लेट क्रिएट करनी ये भी नहीं पता रहता। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये एक छोटा सा आपके लिए ट्यूटोरियल था, प्लस एक छोटी सी आपके लिए एक्सरसाइज थी जिसको आप कर सकते हैं, ऐसा कुछ आउटपुट लेके आ सकते हैं। अगर आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लियर होती चली जाएंगी हमारी एक्सरसाइज को जैसे आप फॉलो कर रहे होंगे। एक चीज़ यहाँ पे मिसिंग है वो ग्रेन है। मैं ग्रेन इसलिए नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि जो ये फुटेज है ये रॉ फुटेज नहीं है, और ये रॉ फुटेज ना होने की वजह से और प्लस इसकी क्वालिटी भी थोड़ी सी लो है, तो यहाँ पे जो ग्रेन्स हैं इनकी ग्रेन्स काफ़ी सारी बहुत ख़राब सी लग रही हैं, डल सी लग रही हैं। तो ऐसी ग्रेन तो हमें ओरिजिनल में होती भी नहीं और मिलेगी भी नहीं। तो आप सिर्फ ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग और अपनी स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं जो हमारी एक्सरसाइज चल रही उसके साथ में। तो आज की इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं, मिलेंगे अपने इस क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, ख्याल रखें अपना।